Assalamualaikum, मैं आयशा आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ तंदूरी चिकन बनाने की रेसिपी। बिना ओवन और बिना तंदूर के बहुत ही आसानी से रेस्टोरेंट्स और होटल जैसा तंदूरी चिकन हम घर में ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस रेसिपी को फॉलो करके आप तंदूरी चिकन बनाएं, परफेक्ट रेस्टोरेंट जैसा तंदूरी चिकन आपके घर में बनकर तैयार होगा। रेसिपी pasand aaye to please video को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तंदूरी चिकन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर होल चिकन का इस्तेमाल किया है। ये वजन में डेढ़ किलोग्राम है। चिकन को अच्छे से धोकर साफ कर लिया है। अब हम इसके ऊपर कट लगाएंगे। चिकन के ऊपर हमें थोड़े डीप कट लगाने हैं, जिससे इसके ऊपर जो हम मैरिनेशन लगाएंगे उसका टेस्ट और फ्लेवर हमारे चिकन के अंदर तक अब्जॉर्ब होगा। चिकन के पीसेस पर मैंने डीप कट लगा लिए हैं। लेग और थाई के पीसेस पर भी मैंने यहाँ पर कट लगा लिए हैं। मैंने यहाँ पर एक बड़े से बाउल को आधा पानी से भर के ले लिया है। डेढ़ चम्मच इसमें नमक ऐड किया है और दो चम्मच मैंने इसमें विनेगर ऐड किया है और अच्छे से इसे मिक्स कर दिया। और इसके बाद इसमें चिकन को ऐड करके एक घंटे के लिए ढक्कन कवर करके साइड पर रख दिया। गर्मी का मौसम हो तो फ्रिज में रखना है, ठंडी का मौसम हो तो बाहर भी रख सकते हैं। अगर टाइम कम हो तो इस स्टेप को स्किप करके भी तंदूरी चिकन बनाया जा सकता है, लेकिन इस स्टेप को फॉलो करने से अंदर से हमारा चिकन एकदम ही सॉफ्ट, जूसी और टेंडर बनकर तैयार होता है। वक्त हो तो इस स्टेप को ज़रूर फॉलो करें। प्लेट में मैंने चार चम्मच दही ऐड किया है। दही गाढ़ा होना चाहिए और बिल्कुल भी खट्टा दही इस्तेमाल ना करें। एक बड़ी चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड की है। एक बड़ी चम्मच भरकर रेगुलर लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। एक चम्मच भरकर धनिया पाउडर ऐड करेंगे। आधी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड करेंगे। आधी चम्मच हल्दी ऐड करेंगे। एक छोटी चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। एक छोटी चम्मच मैंने नमक ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करें। कसूरी मेथी को ड्राई रोस्ट करके उसका पाउडर बनाकर ऐड किया है, एक चम्मच भरकर। तीन चम्मच भरकर ऑयल ऐड किया है। एक नींबू का रस ऐड करेंगे। एक पिंच मैंने यहाँ रेड फूड कलर ऐड किया है जो ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप करें। डेढ़ चम्मच भरकर मैंने अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड कर दी है। आधी चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करना है, बिल्कुल भी दही के लम्स ना रहे इसमें। जो चिकन हमने ब्लांच करने के लिए रखा था उसको एक घंटा हो चुका है। उसे अच्छे से दो से तीन पानी से हम वॉश कर लेंगे और सारा एक्स्ट्रा पानी उसका निथार लेंगे। चिकन का मसाला हमारा बनकर रेडी है।
Chicken को धोने के बाद कुछ देर के लिए छन्नी पर नितार दे। जो एक्स्ट्रा पानी होगा Chicken में वो सारा निकल जाएगा, जिससे जो मेरिनेशन का मसाला है वो हमारे Chicken पर अच्छे से लग जाएगा। मैंने यहाँ पर Chicken को नितार कर मसाले के अंदर ऐड कर दिया है। अब ये जो हमने मसाला बनाया है उसे Chicken पर अच्छे से अप्लाई कर देंगे। Chicken के कट्स कट्स में हमें मसाले को अच्छे से लगा लेना है। आपको हमारी recipe pasand आ रही हो तो please video को एक लाइक कर दें। चैनल पर नए हैं, आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है, please channel को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आपसे हमारी वीडियो मिस ना हो, आप हमसे ऐसे ही जुड़े रहें, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज़, आपसे हमारी रिक्वेस्ट है। Chicken पर मसाले को हमने अच्छे से लगा लिया है, कट्स कट्स में हमने मसाले को अच्छे से लगा लिया है। अब हम इसको एक बाउल में रखेंगे और इसके ऊपर ढक्कन कवर करके इसे फ्रीज में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। मैंने इसे पाँच घंटे के लिए मैरिनेशन में रखा था। आपके पास टाइम हो तो आप इसे ओवरनाइट रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक बड़ी साइज का तपेला लिया है। इसके अंदर इसके बॉटम में मैंने नमक ऐड किया है। इस तरह बॉटम में नमक को फैला देंगे और इसके ऊपर एक जाली या स्टैंड रख देंगे। इस तरह हमें पहले सारी चीज़ों को सेट और अरेंज कर लेना है। बर्तन इतना बड़ा लें जो प्लेट हम Chicken के लिए सेट करें वो इसके अंदर आसानी से आ जाए। आप इसे आसानी से निकाल भी सको और रख भी सको। ऐसा बर्तन हमें सेट करना है। Chicken को मैंने फ्रीज से निकाल लिया है। Chicken हमारा रूम टेम्परेचर आ गया है। जो प्लेट हमने सेट की है इसके ऊपर हम Chicken के पीस को रख देंगे और Chicken के पीस की जो दोनों टांगे हैं उसको धागे से बांध देना है। Chicken के पीस को मैंने अच्छे से प्लेट में सेट कर लिया है और मैंने यहाँ पर टांगों पर लबर बांधा हुआ है, आप धागा बांधे। अब हमने जो तपेला सेट करके रखा है उसे गैस पर चढ़ा देंगे और जिस प्लेट में हमने Chicken सेट किया है वो यहाँ पर रख देंगे। गैस की फ्लेम को अभी मैंने चालू नहीं किया है। Chicken को मैंने अच्छे से यहाँ पर सेट करके रख दिया है। इसके बाद हम गैस की फ्लेम को चालू करेंगे और हाई फ्लेम पर 10 मिनट तक इसे रखेंगे। ढक्कन से कवर कर देंगे और इसके ऊपर कोई भी भारी वजन रख दे और इसे 40 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर रखें। 10 मिनट हाई फ्लेम पर और 40 मिनट तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। टोटल 50 मिनट के बाद मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद किया था और 10 मिनट के बाद मैंने ढक्कन को खोला है। Chicken हमारा अच्छे से गल गया है। यहाँ से हम Chicken के पीस को एक पकड़ की हेल्प से निकाल लेंगे। Chicken की जो प्लेट है उसमें बहुत सारा Chicken का पानी रिलीज हुआ है, ऑयल रिलीज हुआ है और मसाला है। उसे हम वेस्ट नहीं करेंगे, वो बहुत ही फ्लेवरफुल होता है। उसे एक पैन में ट्रांसफ़र करके अच्छे से भून के ड्राई मसाला बना लें और Chicken के साथ सर्व करें। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में।
Tandoori chicken हमारा यहाँ पर रेडी है। बस हम इसके ऊपर बटर को अप्लाई करेंगे और इसको किसी जाली की हेल्प से या पकड़ की हेल्प से गैस की फ्लेम पर सेक लेंगे, जिससे तंदूरी चिकन पर अच्छे से तंदूर जैसे मार्क भी आ जाएंगे और वो स्मोकी फ्लेवर भी आ जाएगा। मैंने यहाँ पर चिकन पर बटर अप्लाई कर दिया है। आप लोग से देख सकते हो कितना अच्छा ये लग रहा है, एकदम ही सॉफ्ट कुक हुआ है और बहुत ही फ्लेवरफुल और टेस्टी बना है। इस चिकन के पीस को हम जाली पर रखकर गैस की फ्लेम पर अच्छे से सेक लेंगे। तंदूर जैसे हमारे चिकन पर मार्क आए तब तक हमें इसे सेकना है। फिर जो मसाला हमने बनाया है उसके साथ हम इसे सर्व करेंगे। आप लोग से गेस कर सकते हो परफेक्ट रेस्टोरेंट जैसा हमारा तंदूरी चिकन बनकर तैयार हुआ है, वो भी बिना ओवन और तंदूर के। चिकन के पीस को जब हमने गैस की फ्लेम पर सेका था वो क्लिप हमारी मिस हो चुकी है फ्रेंड्स। पूरी रेसिपी डिटेल के साथ मैंने आपके साथ शेयर की है। इस रेसिपी से आप तंदूरी चिकन बनाएं, बहुत ही परफेक्ट रेस्टोरेंट जैसा आपका तंदूरी चिकन बनकर तैयार होगा, वो भी बिना ओवन और तंदूर के। लुक से ही आप गेस कर सकते हो फ्रेंड्स कितना अच्छा ये बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही जायकेदार बना था, रेस्टोरेंट और होटल से भी बेटर ये बनकर तैयार हुआ था। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दे और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दे इस वीडियो को, और कमेंट में हमें अपना फीडबैक ज़रूर दे कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और चैनल पर नए हो, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपसे मिस ना हो। फिर मिलेगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी दुआओं में हमें याद रखें। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।